नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर Brinda Singh. आज मैं भोजन का शारीरिक ऊर्जा मूल्य के बारे में चर्चा करूंगी। Physiological fuel value of food कि जो भी आप भोजन ग्रहण करते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट लेते हैं या प्रोटीन लेते हैं या वसा लेते हैं, तो उनका शारीरिक ऊर्जा मूल्य कितना होता है और उसका वास्तविक ऊर्जा मूल्य कितना होता है, इन दोनों के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी। आप जानते हो और पिछले वीडियो में मैंने आपको बम कैलोरीमीटर के बारे में बताया था और ये भी बताया था कि बम कैलोरीमीटर में भोज्य पदार्थों में उपस्थित प्रोटीन, वसा और कार्बोज का पूर्णतः ऑक्सीकरण हो जाता है। वसा और कार्बोज जब जलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड, जल और उसमें से हीट निकलता है। इसी प्रकार से जब प्रोटीन जलता है तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड, यूरिया और हीट निकलता है। समझ गए? क्योंकि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये जो हैं आपको वसा और कार्बोज में पाए जाते हैं, इसलिए उनके जलने से कार्बन डाइऑक्साइड, जल और आपको हीट मिलेगा। इसी प्रकार अगर प्रोटीन जलेगा तो प्रोटीन में कार्बन डाइऑक्साइड, यूरिया और हीट निकलता है, क्योंकि प्रोटीन में नाइट्रोजन भी उपस्थित होता है और यूरिया में क्या है, नाइट्रोजन है, तो इसलिए नाइट्रोजन के कारण यूरिया बनता है। परंतु जब हम इन भोज्य पदार्थों को ग्रहण करते हैं तो शरीर में इन भोज्य पदार्थों का ऊर्जा मूल्य भोज्य पदार्थों के जलाने से उत्पन्न ऊर्जा मूल्य जितना होता है उससे कम हो जाता है। अब आप ये कहोगे कि जितना बम कैलोरीमीटर में एनर्जी मिला है, क्या उतना ही एनर्जी हमें जब हम food को ईट करते हैं, खाते हैं तो उतना ही मिलेगा? नहीं। क्यों नहीं मिलेगा, इस पर ज़रा विचार करें। तो पहला क्या कारण है कि जब भोज्य पदार्थों को आप कैलोरीमीटर में रख करके जलाते हैं तो उसमें उपस्थित रेशा भी जलता है और आपको उष्मा देता है, हीट देता है। जबकि मानव शरीर में आपको याद रहे कि रेशा का पाचन नहीं होता है, इस कारण इससे हीट उत्पन्न नहीं होता है, राइट। तो आपको कम हो गया। जितने भी, जैसे कि आप गेहूं जलाए या धान जलाया या मक्का जलाया या आपको कोई भी वनस्पतिक चीज़ डला जलाई, जैसे पालक, बथुआ, खीरा, ककड़ी, जो भी है, जिनमें जितना अधिक जल की मात्रा होती है और जितना अधिक रेशों की मात्रा होती है, तो जितना अधिक रेशों की मात्रा होगी उतना ज़्यादा वो हीट देगा। लेकिन ह्यूमन बॉडी में ये कम हो जाता है क्योंकि पानी की मात्रा है, रेशा की मात्रा है, ये आपको बॉडी में जाकर के कम ही ऊर्जा प्रदान करता है। इसीलिए खीरा है, ककड़ी है या पालक है, बथुआ है, पानी वाली जो भी साग सब्जियाँ हैं जिसमें पानी की अधिक मात्रा रहती है, उससे कम आपको एनर्जी मिलता है। वहीं अगर आप चावल खाते हैं, गेहूँ खाते हैं, मक्का खाते हैं तो आपको ज़्यादा एनर्जी मिलेगा। और अगर आपने वसायुक्त भोजन किया, जैसे कि घी, मक्खन, तेल, तो उसमें तो रेशा है ही नहीं, पानी की मात्रा भी नहीं है, तो उससे आपको ज़्यादा हीट मिलेगा। आ गई समझ में? सेकेंड <coughs> क्या कारण है? व्यक्ति के शरीर में सभी भोज्य पदार्थों का पूर्णतः पाचन नहीं होता है और इनका कुछ अंश बिना पचे ही शरीर से बाहर निकल जाता है। अब छोटे बच्चे के मल मूत्र को आप देखोगे, मल को देखोगे तो आप ये देखोगे वो जो भी खाते हैं, जैसे उन्होंने उनको आपने कभी पालक की सब्जी खिला दी या उनको आपने दाल खिलाया, कई बार आपने उनको साबुत जैसे मूंग, मसूर कुछ भी खिलाया, तो आप देखोगे कि उनके लेटरिन में वैसे के वैसे टुकड़े बाहर निकल जाते हैं, टमाटर का, गाजर का, ये सारे टुकड़े बाहर निकल जाते हैं क्योंकि वो पचते नहीं हैं। सेम कंडीशन ये हमारे ह्यूमन बीइंग में सभी के साथ होता है कि पूरे भोजन का पाचन नहीं हो पाता है, कुछ अंश बिना पचे ही बाहर निकल जाता है। तो जब बाहर निकल जाएगा बिना पचे हुए तो उसका भोजन का ऊर्जा मूल्य भी कम हो जाएगा। क्योंकि और दूसरी बात कि प्रोटीन का पूर्णतः पाचन कभी नहीं होता है, याद रखिए, और न ही कभी पूरा अवशोषण होता है। इसका कुछ अंश यूरिया के रूप में परिवर्तित होकर के मूत्र के माध्यम से बाहर निकल जाता है। इसी प्रकार मैंने पहले वीडियो में आपको बताया था कि चाहे आप काम करें या ना करें, निठल्ले बैठे रहें, तो भी आपके शरीर की जो आंतरिक अंग हैं वो काम करते रहते हैं। जैसे मूत्र का बनना, पेशाब का बनना, हृदय का धड़कना, रक्त परिसंचरण क्रिया होना, सांसों का चलना, तो इन सारी क्रियाओं को करने के लिए कुछ न कुछ मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो आंतरिक अंग के दौरान जो पाचन है, भोजन के अवशोषण है, चयापचय के दौरान ऊर्जा का कुछ अंश आपका नष्ट हो जाता है, जिसके कारण शरीर में ऊर्जा का जितना वैल्यू होनी चाहिए भोज्य पदार्थों के ग्रहण करने से उतना नहीं हो पाता है। अब आपको कारण तीनों स्पष्ट हो गया होगा। तो आप ये देखिए, भोज्य पदार्थों का शारीरिक ऊर्जा मूल्य है फोर किलो कैलोरी, वसा का नाइन किलो कैलोरी और प्रोटीन का फोर किलो कैलोरी। जबकि वास्तविक ऊर्जा मूल्य अगर आप देखेंगे तो कार्बोज का फोर पॉइंट वन, प्रोटीन का फाइव पॉइंट सिक्स टू और वसा का नाइन पॉइंट फोर फाइव होता है।
समझ गए? बाकी आप कहेंगे कि ये कहाँ चले गए? तो जो दो परसेंट ऊर्जा का पाचन में कार्बोहाइड्रेट का है दो परसेंट, वह पाचन में व्यय होता है, आठ परसेंट प्रोटीन का पाचन में व्यय होता है और वसा का फाइव पॉइंट जो परसेंट है वह आपका पाचन में खर्च होता है। इस प्रकार से अगर आप देखोगे तो जितना वास्तविक ऊर्जा मूल्य जलाने से मिलता है कैलोरीमीटर में, उससे कम ऊर्जा हमारी बॉडी में ग्रहण करने से मिलता है। वैज्ञानिकों ने अपने शोधों और प्रयोगों से यह सिद्ध किया है कि हमारे शरीर में कार्बोज का 98 परसेंट, वसा का 95 परसेंट और प्रोटीन का 92 परसेंट भाग ही पाचन के बाद अवशोषित हो पाता है। इस प्रकार कार्बोज का 2 परसेंट, वसा का 5 परसेंट और प्रोटीन का 8 परसेंट भाग पाचन एवं अवशोषण के दौरान नष्ट हो जाता है। इसके अलावा प्रोटीन के चयापचय से उत्पन्न व्यर्थ पदार्थ जैसे यूरिया, यूरिक अम्ल और अन्य नाइट्रोजन युक्त पदार्थ के रूप में 1.25 किलो कैलोरी पर ग्राम मूत्र के माध्यम से शरीर से बाहर विसर्जित हो जाता है। इस प्रकार हम पाते हैं कि प्रोटीन का कुछ अंश यूँ ही व्यर्थ में नष्ट हो जाता है। विभिन्न भोज्य पदार्थों की पाचन क्षमता भी भिन्न भिन्न होती है। यह भी याद रखिए कि विभिन्न भोज्य पदार्थों की पाचन क्षमता भी भिन्न भिन्न होती है, इसलिए प्रत्येक भोजन से भोज्य पदार्थ भी भिन्न होती है। जैसे अंडा, मांस, मछली, दूध, दही आदि की पाचन क्षमता 97 परसेंट होती है। गेहूँ के आटे की 90 परसेंट, मैदे की 98 परसेंट, मक्के की पाचन क्षमता 60 परसेंट होती है। रबनर ने ये प्रयोग किया और पाया कि कार्बोज, वसा और प्रोटीन का ऊर्जा मूल्य क्रमशः 4.2, 9.3 और 4.1 होता है। और उन्होंने यह प्रयोग डॉग्स पर किया, कुत्तों पर किया, जो कि अटवाटर और ब्रायंट के द्वारा निकाले गए ऊर्जा मूल्य से थोड़ा सा अधिक होता है। तो अटवाटर और ब्रायंट ने जो निकाला है ऊर्जा मूल्य कि कार्बोज का 4.1 या 40, जो रबनर ने 4.1 बताया है, अटवाटर ने 4 बताया है, प्रोटीन रबनर ने 4.1 बताया है और अटवाटर ने 4 बताया है, वसा रबनर ने 9.3 बताया है, अटवाटर ने 9 बताया है। तो अटवाटर और ब्रायंट द्वारा निकाले गए शारीरिक ऊर्जा मूल्य को देश के जितने भी देश हैं सभी देशों ने इनकी मान्यता दी है और पोषण विज्ञान में यही शारीरिक ऊर्जा मूल्य का उपयोग अधिक किया जाता है और इसी की लोकप्रियता अधिक है। आज मैंने आपको ये बताया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you, lots of thanks, nice to meet you again. हम अगले वीडियो में मिलेंगे। Thank you.